सत्ता के गलियारे में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रसून। हमारे साथ है छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री और छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत जोगी साहब। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद प्रसून जी, धन्यवाद।
आप हमारे कार्यक्रम में आए, हमारे लिए सौभाग्य की बात है। आपसे पहला सवाल पूछता हूं, आम आदमी के लिए आप एक मिसाल हैं। आपने पहले पढ़ाई की इंजीनियरिंग की, फिर इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाया, आईपीएस बने, आईएएस बने, राजनीति में आए, राजनीति में शिखर पुरुष बने, तमाम उपलब्धियां एक के बाद एक। लगता है कि आपने कोई गोल ही नहीं तय किया था, हमेशा एक गोल मिलने के बाद अगला लक्ष्य तय करते हैं। इस पूरे मुकाम को आप किस तरीके से बयां करेंगे, खासकर शुरुआती दिनों से लेके गांधी फैमिली के करीब आने तक?
देखिए, मैं अपने आप को बहुत धन्य मानता हूँ कि एक ही जन्म में इतनी ढेर सारी चीज़ें अनुभव के रूप में मुझे मिली। जैसा आपने कहा, ठीक कहा, एक ही जन्म में कोई प्रोफेसर नहीं बनता, फिर आईपीएस नहीं बनता, आईएएस नहीं बनता, राज्यसभा, लोकसभा, फिर पार्टी के विभिन्न पदों पर रहना, मुख्य प्रवक्ता रहना, मीडिया का इंचार्ज रहना, आदिवासी और शेड्यूल कास्ट और बैकवर्ड का जो डिपार्टमेंट है उसका भी बहुत सालों से हेड रहा, अध्यक्ष रहा। ये सब एक ही जीवन में। और अंत में जब छत्तीसगढ़ राज्य बना तो आदरणीय सोनिया जी ने मुझे वहाँ का मुख्यमंत्री बनाकर भेजा। तो एक ही जन्म में इतना सब मिल गया, इसको मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ और सोच जानता हूँ कि ये मेरी अपनी अकेली मेहनत का परिणाम नहीं है। आप जैसे लोगों की शुभकामनाएं, बड़ों का आशीर्वाद और मुख्यतः गांधी नेहरू फैमिली का जो प्रेम है मेरे प्रति, वो उसका मैं बखान नहीं कर सकता। और आपने पूछा नीचे से ऊपर तक की यात्रा, तो सच में आ, मैं एक आदिवासी परिवार में एक छोटे से गांव में, जोगी डोंगरी गांव में पैदा हुआ। 200 आबादी होगी उस गांव की। आ, मेरे साथ के बच्चे जो मेरे साथ पढ़ते थे, आ, कोई मजदूर है, कोई स्टेशन में कुली है, कोई कोयला खदान में काम कर रहा है। और जब मैं जाता हूँ वहाँ उनको याद करता हूँ तो मुझे लगता है कि कितना अंतर है, वो लोग मजदूरी करके जीवन यापन कर रहे हैं और मैं आज यहाँ यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो कुछ तो मेरी मेहनत रही, पर ज़्यादातर सोचता हूँ ऊपर वाले का आशीर्वाद, बुजुर्गों का आशीर्वाद और आप जैसे मित्रों की शुभकामनाएं।
राजीव गांधी के संपर्क में आप कब आए?
आ, एक वैसे किस्सा तो बहुत पुराना है। आ, मैं जब जनता सरकार थी यहाँ पहले बार जब बनी, जैसे मोरारजी देसाई जी प्रधानमंत्री थे, उन दिनों मैं रायपुर का डीएम कलेक्टर था और राजीव जी का हवाई जहाज़ एवरो चलाते थे, वो रायपुर में टर्मिनेट होता था। तो और हमारे यहीं से पुरुषोत्तम कौशिक जी सिविल एविएशन के मिनिस्टर थे। तो जब भी राजीव जी चलाते थे, हालाँकि उस समय वो कुछ भी नहीं थे, पर कौशिक जी कर्टसी के नाते मुझे बता देते थे कि आज राजीव जी चला रहे हैं। दो तीन घंटे रायपुर रुकना पड़ता था उनको, तो किसी को कह देना उनका विशेष ध्यान रखें। तो मैं किसी एडीएम की ड्यूटी लगा देता था, ध्यान रखें। कभी समय मिलता था तो उनके साथ ही जाकर बैठ जाता था, क्योंकि मुझे बड़े हंसमुख बहुत प्यारे लगते थे वो। और उस समय तक कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ये राजनीति में आएंगे। संजय गांधी जी राजनीति में थे और राजनीति में आके प्रधानमंत्री बनेंगे, ये भी कभी कल्पना नहीं की थी। जब वो फिर पचासी में प्रधानमंत्री बने और हमारे प्रदेश के कुछ नेताओं से उन्होंने कहा कि मुझे एक आदिवासी नेतृत्व की ज़रूरत है पुराने मध्य प्रदेश के लिए, आसपास के बिहार के इलाके के लिए, उड़ीसा के लिए। नाम सुझाया जाए तो स्वर्गीय अर्जुन सिंह जी, दिग्विजय सिंह जी और कुछ लोगों ने कहा कि वो पता नहीं नौकरी छोड़ना चाहेंगे कि नहीं। मैं तब इंदौर का डीएम कलेक्टर था और राजीव जी को जैसे बताया मेरा नाम, उनको वो पिछली जो हम लोगों की सतहत्तर से इक्यासी तक की पहचान थी, वो शायद उनको स्मरण आ गया। और उनका या मैं मैं तो उनको जानता हूँ और बहुत अच्छा रहेगा। वहाँ लोग उनकी बड़ी तारीफ़ करते थे रायपुर में उनके कामों की, तो बहुत अच्छा रहेगा। फिर उन्होंने मुझे फ़ोन पर सूचना दी। वो आखिरी दिन था, उसके दूसरे दिन राज्यसभा का नॉमिनेशन भरने का आखिरी दिन था। मैं किसी तरह से मेरा त्याग पत्र एक्सेप्ट किया गया। वहाँ से भोपाल पहुँचे रात को मैं और दिग्विजय सिंह जी एक विशेष हवाई जहाज़ से। और भोपाल में जो कार्रवाई होती है, क्लियरेंसेस लेनी पड़ती हैं आईएएस से रिज़ाइन करने के लिए, वो सब तैयार थी। वो लेके दिग्विजय सिंह जी यहाँ आए। फिर यहाँ की जो फॉर्मेलिटीज़ होती है, IB clearance, CBI clearance, intelligence clearance, वो सब रात रात में होके और सुबह दिग्विजय सिंह जी मेरा त्याग पत्र मंजूर हुआ, इसको वापस लेके आ गए भोपाल। और उसी दिन फिर मैंने राज्यसभा का फॉर्म भरा। तो सच में ये यात्रा बड़ी अजीबोगरीब है और मैं नहीं सोचता कि किसी और के जीवन में ऐसी घटनाएं घटी हों कि आप, आपको नौ बजे रात को बताया जा रहा है और बारह बजे रात तक आपको अपना मन तैयार करना है कि आईएएस की नौकरी छोड़ के
राजनीति।
राजनीति में आ रहे हैं कि नहीं। और मैं राजनीति में आया, पीछे पलट के देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वहाँ भी सफल था, यहाँ भी सफल रहा। आखिर यहाँ मुख्यमंत्री से बड़ा पद और क्या मिल सकता है।
सही।
राजीव गांधी जी के कारण, सोनिया जी के कारण, गांधी नेहरू परिवार के कारण, मैं तो पहला श्रेय उनको देता हूँ। मेरे जीवन में जो भी परिवर्तन, बड़े परिवर्तन आए हैं, वो उस परिवार के प्रेम और आशीर्वाद के कारण आए।
आपको छत्तीसगढ़ के लोग ajit jogi के साथ एक टाइटल और लगा दिया उन्होंने, योगी ajit jogi। ये केवल आपकी इच्छा शक्ति के कारण आपको ये टाइटल दिया गया है, योगी ajit jogi। आप सुना है कि ई लेग लगवा रहे हैं अपने पैर में ताकि आप चलने, अभी चल नहीं पा रहे हैं, तो कैसे रोमांच, कितना रोमांचित महसूस करते हैं नए
आठ वर्ष पहले ये एक्सीडेंट हुआ।
4 अप्रैल 2004 में?
हाँ, और आठ वर्षों के बाद ये नया आविष्कार दुनिया में हुआ। अभी केवल तीन देशों में, अमेरिका में, न्यूजीलैंड में और इजराइल में बना है, जिसको रोबोटिक लेग्स कहते हैं। रोबोट जैसा होता है, वो पैर में सेंसर टाइप का लगा के, और फिर वो इतनी शक्ति प्रदान करता है, एक बड़ी पावरफुल बैटरी है कि मैं खड़ा हो सकता हूँ, खड़े होके अपने मर्जी से चल सकता हूँ, वापस आ सकता हूँ, बैठ सकता हूँ। तो इसका ट्रायल करीब एक हफ्ते बॉम्बे में मैंने दिया न्यूजीलैंड की मशीन का, और उनके लिहाज से वो एक सफल ट्रायल रहा। उन्होंने फिर ऑर्डर ले लिया है और एक डेढ़ महीने में बनाकर भेजेंगे।
आप संगमा जी ने कहा है कि किसी को भी राष्ट्रपति होना चाहिए तो अब अगला राष्ट्रपति आदिवासी होना चाहिए। आप उनकी इस मांग पे कितना समर्थन करते हैं, कितना एग्री करते हैं, कितना डिसएग्री करते हैं?
देखिए, मैं उस वर्ग का हूँ, पर एक बात मेरे मन में बिल्कुल साफ है कि राष्ट्रपति का पद किसी के मांगने से कभी नहीं मिलता। राष्ट्रपति का पद देश आपको देता है। देश का एक जनमत बनता है, अभिमत बनता है कि हाँ, ये हमारे राष्ट्रपति के रूप में अच्छा। आज तक जितने राष्ट्रपति हुए, मुझे याद है शंकर दयाल शर्मा जी जब वाइस प्रेसिडेंट बने तो वो यहाँ थे भी नहीं, रूस में थे। पर उनके नाम की चर्चा हुई, राजीव गांधी जी ने उसे स्वीकार किया और फिर उनको ढूंढो भाई कहाँ है, ढूंढ कर उनको बुलाया गया और फिर वो हमारे राष्ट्रपति बने। तो जिसको राष्ट्र चाहता है, अगर आदिवासी को राष्ट्रपति बनना है तो किसी आदिवासी को इस योग्य बनना पड़ेगा कि राष्ट्र हमको चाहे कि हाँ भाई इस वर्ग से आज तक नहीं बना, इनको बनना चाहिए। वैसी स्थिति होगी तो आप देखेंगे स्वयं पूरा देश कहेगा कि भाई आज तक कोई आदिवासी नहीं बना, आदिवासी को बनाओ।
लेकिन ये मांग जोर पकड़ती जा रही है कि आदिवासी को बनना चाहिए, संगमा जी बने या ना बने, लेकिन इस मांग को आप जायज़ मानते हैं, बनना भी चाहिए।
नहीं, मैं किसी नाम पर आपत्ति नहीं करता हूँ, संगमा जी भी योग्य व्यक्ति है, पर उस नाम पर आम सहमति होना जरूरी है। हम लोग मांग रहे हैं, मैं भी उस मांग में उनका समर्थन करता हूँ कि हो सके तो बनाना चाहिए। के आर नारायणन साहब को बनाया तो हम लोगों का S C S T M Ps का जो ऑल पार्टी का डिपार्टमेंट होता है, मैं उसमें पदाधिकारी भी था, हमने मीटिंग बुलाई बाकायदा।
ये सवाल मैं आपसे इसलिए इसलिए भी पूछ रहा हूँ, आप आदिवासियों की मांग को लेकर लंबे समय तक संघर्ष करते रहे, उनकी ज़मीनों को ले लिया जाता है, उसके लिए उनको कुछ मुआवजा दे दिया जाता है, छोटी सी रकम दी जाती है। आपके पुत्र बैठे हैं अमित जोगी जी, इन्होंने संघर्ष किया है आदिवासियों के लिए बस्तर में, जांजगीर में, उनकी ज़मीनों के लिए। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, आपके पुत्र हैं ये और आपको अपना गुरु भी मानते हैं, राजनीतिक गुरु, आप इनको राजनीति के कारण दस में कितना नंबर देना चाहेंगे?
देखिए, मेरा पुत्र है इसलिए नहीं, पर रा, राजनीति राजनीति में बहुत सही रास्ते पर चल रहा है और संघर्ष के रास्ते पर चल रहा है।
राजनीतिक गुरु इसीलिए मैंने शब्द यूज किया है।
और सबसे बड़ी बात कि खून एक ही है मेरा इसका, तो जो गरीबों के प्रति मेरे दिल में भावना है, हालांकि ये गरीब घर में पैदा नहीं हुआ, ये तो मेरे घर में पैदा हुआ, मैं तो बहुत गरीब घर में पैदा हुआ, आठ भाई बहन थे, पता नहीं हमारे माता पिता किस मुश्किल से हमें पालते थे, हमें कैसे पढ़ाया, ये ये सब तो एक दूसरी कहानी है। पर ये गरीब घर में पैदा नहीं हुआ, हिंदुस्तान के, भारत के सबसे अच्छे स्कूलों में पढ़ा, सबसे अच्छे कॉलेजों में पढ़ा, उसके बाद भी इसके दिल में जो भावना है आदिवासियों के प्रति, गरीबों के प्रति, उसको देखकर मुझे ये लगता है कि दृष्टिकोण इसका बहुत सही है, मेहनत बड़ी सही है। आगे कितना सफल होते हैं ये तो ईश्वर के ऊपर और हमारे सब शुभचिंतकों के ऊपर रहेगा, पर मैं संतुष्ट हूँ कि राजनीति में वो सही रास्ते पर चल रहा है।
आपको रुक के एक सवाल इनसे पूछूंगा बस। आपने एक ऐश्वर्य भरी जिंदगी छोड़ के संघर्ष का रास्ता चुना, राजनीति की इस उम्र में, जिस उम्र में आपने राजनीति करना शुरू किया है, कई लोगों को प्राथमिकता ये नहीं होती है, लेकिन आपने बस्तर में यात्रा की, पदयात्रा की, जांजगीर में की, क्या भावना आई, किस कारण से आपने जमीन से संघर्ष करने का रास्ता अपनाया, न कि कोई सांसद और ऐसी चीज़ों के लिए आप नहीं दिखे इच्छुक?
ज़िंदगी में मैंने बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं और मैंने महसूस किया कि अगर सही में ज़िंदगी का कोई महत्व है तो दूसरों के लिए जीना सीखना चाहिए। आ, किस प्रकार से उनका दुख दर्द कम किया जा सकता है। अगर कम ना भी कर सकें तो कम से कम उसको महसूस करें, उसको बांट सकें उनके साथ। तब जाकर एक सेटिस्फैक्शन मिलता है, एक संतोष का एहसास होता है।
अब आपसे अगला सवाल पूछ लेते हैं। आपका दो चार अप्रैल 2004 में एक्सीडेंट हुआ, आप एकदम अपने राजनीति के चरम पे थे, उस समय बेड पे आना हुआ, बेड पे काफ़ी समय तक रहे, फिर अस्पताल का लंबा दौर चला। अपने आत्मबल को, इच्छा शक्ति को कैसे मजबूत रखे?
सब लोग कहते हैं कि मेरी इच्छा शक्ति बड़ी प्रबल है और उसी के कारण ये आठ वर्ष मैंने बिना पैरों के निकाल दिए, व्हील चेयर दो दो चुनाव जीते और सारा हाँ चुनाव का देखे मैं अपने क्षेत्र में नहीं जाता।
दो दो चुनाव जीते, इसका श्रेय अमित जोगी जी को भी देंगे आप?
मेरा क्षेत्र पिछले दो तीन चुनाव से अमित जोगी ही देखते हैं चुनाव के समय। वैसे तो मैं पूरे समय सेवारत रहता हूँ, उनकी सेवा शुश्रूषा जितनी बन सकती है करता हूँ, पर चुनाव के समय मैं उनको बोल देता हूँ कि मैं बिल्कुल नहीं आऊँगा। मैंने पाँच साल आपकी सेवा की है, उसके अनुसार मुझे वोट दीजिए और मैं खुद वोट मांगने नहीं आऊँगा। और आज तक ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि चाहे लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, आ, मेरे मतदाता मुझे प्रदेश में सबसे ज़्यादा मत से जिताते रहे हैं। ये उनके प्रेम का परिणाम है। और सबसे बड़ी बात, मैं नहीं सोचता कि पूरे भारत में कोई भी उम्मीदवार ऐसा होगा जो चुनाव के दिनों में, जिस दिन मैं नॉमिनेशन फाइल करता हूँ उस दिन से लेकर जिस दिन रिजल्ट निकलता है, मैं उस धरती पर पैर नहीं रखता। मैं दूसरों के यहाँ प्रचार, हाँ हाँ, मैं उनको पहले से बोल देता हूँ, देखो भाई मैं खड़ा होने वाला हूँ और खड़ा होऊंगा तो आपसे वोट मांगने नहीं आऊँगा।
आप पाँच साल के काम को तौलते हैं उसके बल।
मेरे काम से संतुष्ट हो, मेरे दृष्टिकोण से संतुष्ट हो, मेरी भावनाओं से संतुष्ट हो, आ, मैंने जो आपके सुख दुख में साथ दिया उससे संतुष्ट हो, तो आप लोग मुझे वोट देना। वो लोग खुद अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं। एक केंद्रीय स्तर पर ऑर्गेनाइजेशन और मैनेजमेंट करने के लिए अमित जोगी चले जाते हैं, ये भी पूरे समय नहीं रहता वहाँ। मेरा आत्मबल बढ़ाने वाली बात है, मेरी इच्छा शक्ति बढ़ाने वाली बात है कि इतने लोग बिना वोट मांगे, बिना मेहनत किए, बिना एक मीटिंग एड्रेस किए मुझे प्रदेश में सर्वाधिक मत से अभी तक जिताते रहे हैं। अब आगे क्या होगा मैं नहीं कह सकता, पर आगे भी मेरा दृष्टिकोण यही रहेगा कि मैं कॉन्स्टिट्यूएंसी में नहीं आ रहा, आप लोगों को जो करना है करिए। और वो सबसे ज़्यादा वोट से जिताते हैं।
अमित जोगी पे हमला हुआ, आप बहुत द्रवित थे, इस पे आपका पूरी घटना के बारे में आपकी राय जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। चलते रहिए मैजिक टीवी के संग।